Hello friends, this is S.P. Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे बीएड फर्स्ट सेमेस्टर, बीएड थर्ड सेमेस्टर अकॉर्डिंग टू प्रयागराज यूनिवर्सिटी। ठीक है, प्रयागराज यूनिवर्सिटी का एग्जाम आपका चार फरवरी, चार फरवरी से होने को है, 4 फरवरी 2023। ऑफिशियल डेट शीट आपकी आ चुकी है, लेकिन जो आपके एग्जाम का टाइम है वह 2 घंटे दिया गया है, है ना। तो अब इसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये कंफ्यूजन है कि हमारा एग्जाम किस तरीके से होगा, कितने क्वेश्चंस उसमें Very Short रहेंगे, कितने शॉर्ट रहेंगे, कितने लॉन्ग रहेंगे। डियर फ्रेंड, मैं आपके लिए लेकर के आया हूं बिल्कुल ऑथेंटिक न्यूज़, ऑफिशियल वेबसाइट पे जो न्यूज़ है वही मैं आप तक शेयर करूंगा। ठीक है, जिसमें आप पूरी तरीके से ये समझ पाएंगे कि कितने क्वेश्चंस हमारे रहेंगे, कौन सा प्रश्न कितने शब्दों में हमको लिखना है, इस तरीके से पूरी तरीके से आप सेटिस्फाई हो पाएंगे। देखिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि जो आपकी डेट शीट है वो ये है, जो बीएड फर्स्ट सेमेस्टर पहला पेपर आपका 4 फरवरी को है, साइकोलॉजी सेकंड पेपर आपका 6 फरवरी को है, third paper school management and hygiene का आपका 7 फरवरी को है, चौथा पेपर ऑप्शनल पेपर जो आपका value and peace education inclusive education है वो आपका 8 फरवरी को है। ठीक है, यानी कि 4 से शुरू होकर के आपका एग्जाम 4, 6, 7, 8, 4 दिनों में खत्म हो जाएगा। स्टूडेंट्स के सामने प्रॉब्लम बहुत है, इन्हीं बच्चों को सीटेट भी देना है जो सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, और इसी बीच आपका बीएड भी लगा है। ठीक है, हो सकता है कि कुछ यूनिवर्सिटी के ऊपर दबाव बनाया जाए और आपके इस पैटर्न को थोड़ा बहुत 4 से 10 दिन इधर उधर कर दिया जाए आपकी इस डेट शीट को, लेकिन जो आपके क्वेश्चंस का फॉर्मेट रहेगा, किस तरीके से पेपर आएगा, वो पूरी ऑथेंटिक न्यूज आपके सामने है, मैं आपको दिखा देना चाहता हूं। यहां पे देखिएगा, लिखा हुआ है प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय प्रयागराज उत्तर प्रदेश राज्य विश्वविद्यालय स्टेट यूनिवर्सिटी, शिक्षा स्नातक बीएड पाठ्यक्रम हेतु समस्त महाविद्यालयों के लिए कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। इन दिशा निर्देश की हम बात करते हैं। साफ साफ लिखा है एनसीटीई दिशा निर्देशों के आलोक में परीक्षा प्रणाली के संदर्भ में सामान्य दिशा निर्देश कुछ हैं। ये समस्त दिशा निर्देश राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 एनईपी 2020 के तहत जो इस बार सभी यूनिवर्सिटीज में लागू हो रहा है उसी की बात है। ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 एवं एनसीटीई नई दिल्ली के दिशा निर्देशों के आलोक में शिक्षा स्नातक बीएड पाठ्यक्रम की परीक्षा प्रणाली को क्रेडिट एवं ग्रेडिंग प्रणाली में नियम के अनुसार प्रभावी करने हेतु जारी किए जा रहे हैं। इसमें आपकी जो क्रेडिट प्रणाली है, जो ग्रेडिंग प्रणाली है, उसके अकॉर्डिंग प्लस जो भी बात हो रही है वो अब आपका जो नया लेटेस्ट सिलेबस जो लागू हुआ है एनईपी 2020 से जो लागू हो रहा है उसी के अकॉर्डिंग है। प्रोफेसर राजेंद्र सिंह रज्जू भैया विश्वविद्यालय प्रयागराज से संबद्ध शिक्षा स्नातक बीएड पाठ्यक्रम संचालित करने वाले समस्त जितने भी राजकीय अनुदानित स्ववित्त पोषित महाविद्यालय पर यह दिशा निर्देश लागू होंगे तथा समस्त महाविद्यालयों को इन सभी दिशा निर्देशों को पालन करना अनिवार्य रूप से पालन करना होगा। ये समस्त दिशा निर्देश सत्र इक्कीस बाईस से शिक्षा स्नातक बीएड पाठ्यक्रम में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों की होने वाली सभी परीक्षाओं पर अनिवार्यतः लागू होंगे। पूर्व में निर्धारित परीक्षा प्रणाली स्वतः संशोधित मानी जाएगी। इससे पहले जो भी आपकी बीएड की जो सिलेबस था वो पूर्णतः संशोधित माना जाएगा, यानी इसमें कुछ ना कुछ संशोधन किया गया है। तो इसमें आपने सबसे बड़ी बात तो ये समझ ली कि जो भी बात हम कर रहे हैं वो एनईपी 2020 को ध्यान में रख करके जो है वो हम बात करेंगे इसमें, ठीक है। चलिए अब इसमें आगे बढ़ते हैं। लिखा है शिक्षा स्नातक बीएड पाठ्यक्रमों की परीक्षाएं पूर्व की भांति सेमेस्टर पद्धति से ही होंगी। सभी प्रश्न पत्र 100 अंक के होंगे। पेपर जो आपका आएगा वो 100 नंबर का होगा, जिनको क्रेडिट और ग्रेडिंग प्रणाली के आधार पर बांट दिया जाएगा। सैद्धांतिक प्रश्न पत्र के लिए 100 अंकों में से 75 अंकों की बाह्य परीक्षा, आपकी जो रिटन एग्जाम होगा वो 75 नंबर का पेपर आपका आएगा। कितने नंबर का? 75 नंबर का पेपर आएगा विश्वविद्यालय परीक्षा, और 25 अंकों की आंतरिक यानी कि 25 नंबर का आपका वाइवा होगा, ठीक है। जो यूनिवर्सिटी की तरफ से प्रोफेसर आएंगे वो आपको डायरेक्ट आपसे क्वेश्चंस पूछेंगे, आपकी फाइल्स देखेंगे, आपका असाइनमेंट देखेंगे, उन सब बेस पे आपको 25 नंबर यहां से मिलने वाले हैं, ठीक है। और प्रायोगिक प्रश्न पत्र भी 100 अंक के होंगे, जिनमें प्रथम, द्वितीय, चतुर्थ सेमेस्टर में प्रायोगिक परीक्षा पूर्णतः आंतरिक होगी, जबकि तृतीय सेमेस्टर में प्रायोगिक परीक्षा पूर्णतः बाह्य होगी। तो इस तरीके से आपने ये भी समझ लिया कि पेपर आपका 100 नंबर का होने वाला है, जिसमें 25 नंबर का, सॉरी 75 नंबर का तो आपको क्वेश्चन आंसर राइट करने हैं, 25 नंबर आपको कह सकते हैं कॉलेज की तरफ से मिलेंगे, है ना, वही आपकी वाइवा के तहत। तो अब इसको हटा देते हैं। अब आगे बात करते हैं, देखिएगा आते हैं अपने मेन पॉइंट पर जिसके लिए आप लोग हैं परेशान, ठीक है। तो अब इसमें देखिएगा जैसे कि साफ साफ लिखा है यहाँ पे, बाह्य मूल्यांकन विश्वविद्यालय परीक्षा विश्वविद्यालय द्वारा प्रत्येक सेमेस्टर के अंत में संपन्न कराई जाएगी और लिखित बाह्य मूल्यांकन विश्वविद्यालय परीक्षा 75 अंकों की होगी। लिखित परीक्षा की कालावधि 2 घंटे, यानी कि आपका जो समय है वो 2 घंटे का होगा। शब्द सीमा 2000 की होगी। आपको 2 घंटे में 2000 शब्द लिखने हैं। कितने? 2 घंटे में 2000 शब्द लिखने हैं। अब यहाँ पे ये अपनी मेन चीज है, यहां से लेकर के यहां तक देखिएगा। जो आपके प्रश्नों के प्रकार होंगे, अति लघुत्तरीय प्रश्न आपके 3 आएंगे, 3 प्रश्न अति लघुत्तरीय होंगे। एक क्वेश्चन 3 नंबर का होगा। अगर आपने तीनों सही कर दिए तो 9 नंबर आपको यहां से मिलेंगे, और एक क्वेश्चन जब आप लिखेंगे तो उसको 50 शब्दों में खत्म करेंगे।
कितने शब्दों में? 50 शब्दों में। सुनिए मेरी बात, अब मैं एक कह सकते हैं कि अब हम आपको लिख करके बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। अति एक क्वेश्चन में अति लघुत्तरीय लिखूंगा, एक लघुत्तरीय और एक पूरा दीर्घ उत्तरीय, तीन प्रश्न लिख करके हम आपको बताएंगे कि कितना आपको लिखना है। लघुत्तरीय जो प्रश्न रहेंगे वो चार प्रश्न आपके लघुत्तरीय आएंगे, एक क्वेश्चन आपका चार नौ नंबर का होगा, चार प्रश्न आएंगे, एक क्वेश्चन के लिए आपको नौ नंबर मिलेंगे। चारों प्रश्न आप ठीक ठीक कर देते हैं तो नौ चक्को छत्तीस नंबर आपको लघुत्तरीय प्रश्नों से मिलेंगे। एक क्वेश्चन लिखने के लिए आपको 200 शब्द चाहिए, एक क्वेश्चन के लिए 200 शब्द चाहिए आपको, ठीक है। जो दीर्घ उत्तरीय जो लॉन्ग क्वेश्चन आपके आएंगे सिर्फ दो क्वेश्चन आपको करने होंगे, ठीक है, और दो क्वेश्चन करने होंगे, एक क्वेश्चन आपका 15 नंबर का रहेगा। अगर आपने दोनों क्वेश्चन ठीक कर दिए तो आपको 30 नंबर यहां से मिलेंगे। एक क्वेश्चन लिखने के लिए आपको 500 शब्दों की जरूरत रहेगी। कितने? 500 शब्दों की जरूरत रहेगी। इस प्रकार से टोटल केवल 9 प्रश्न आपके पूरे पेपर में रहेंगे। 9 प्रश्न आपके 75 नंबर आपको देकर के जाएंगे और पूरी कॉपी में आपके 2000 शब्द हो जाएंगे। कितने शब्द हो जाएंगे? 2000 शब्द हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से क्रेडिट, इसमें समस्त विषयों में क्रेडिट और ग्रेडिंग प्रणाली लागू होगी। सैद्धांतिक विषयों के लिए एक क्रेडिट एक घंटे के अध्यापन के बराबर होगा, जबकि प्रायोगिक विषयों में तो एक क्रेडिट दो घंटे के अध्यापन के बराबर होगा। चलो इसको छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं। अब आपका मेन चीज यही है कि आपके अति लघुत्तरीय प्रश्न तीन, लघुत्तरीय चार, दीर्घ उत्तरीय दो, ठीक है। टोटल आपको 2000 शब्द लिखने हैं, 75 नंबर का पेपर रहेगा, 9 क्वेश्चंस रहेंगे टोटल, ठीक है। अब इनको दो घंटे में कैसे करना है, आपको पूरा पेपर कैसे सॉल्व करना है, ये तो मैंने सिर्फ ये बताया कि आपके कितने क्वेश्चंस रहेंगे, कितने शब्दों में रहेंगे। नेक्स्ट वीडियो आपको मिलेंगे दो टॉपिक पर। एक टॉपिक रहेगा जिसमें मैं आपको सिर्फ ये बताऊंगा कि अति लघुत्तरीय कितनी दूर में कितनी लाइनों में लिखना है, पूरा लिख करके हम पहले उसको लिख लेंगे, तैयार कर लेंगे, फिर आपके सामने लाएंगे। दूसरा टॉप, ठीक है, और लघुत्तरीय कितने शब्दों में रहेगा, लॉन्ग कितने शब्दों में रहेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें मैं आपको बताऊंगा कि कितने क्वेश्चंस पर कितने आपको मिनट देने हैं, कितना टाइम आपको लेना है क्वेश्चन के लिए, ताकि दो घंटे में पूरी बेहतरीन कॉपी आप कैसे लिख पाएं। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। वीडियो को अपने दोस्तों तक हर जगह शेयर कीजिएगा। Thank you so much. Playlist पूरी बनी हुई है, वहां से सारे वीडियोस देखते रहिए।